Nāhaṁ vipro na ca nara-patiḥ nāpi vaiśyo na śūdro nāhaṁ varṇī na ca gṛha-patiḥ no vana-stho yatir vā kintu prodyan nikhila parama-ānanda pūrnāmṛtābdheḥ gopī-bhartuḥ pada-kamalayor dāsa dāsānudāsaḥ. तो क्या कह रहे हैं वो कि ना मैं विप्र हूँ, अर्थात ना मैं ब्राह्मण हूँ, ना मैं कोई राजा हूँ, ना क्षत्रिय हूँ, ना मैं वैश्य हूँ, ना शूद्र हूँ। मैं इन किसी भी वर्णों में नहीं आता हूँ। ना मैं किसी का स्वामी हूँ, अर्थात मैं गृहस्थ हूँ, ना मैं वानप्रस्थ हूँ। तो मेरी एक्चुअल आइडेंटिटी क्या? मेरी एक्चुअल आइडेंटिटी है गोपिर भर्त्योर पद कमलयोर दास दास अनुदास। मेरी जो एक्चुअल आइडेंटिटी है वो गोपियां जो हैं उनके दासों के दासों का दासत्व स्वीकार करना मेरी एक्चुअल आइडेंटिटी है। अब अभी क्या हो रहा है, अभी हम किसी से भी पूछें कि आपकी आइडेंटिटी क्या है तो वो कहेगा कि मैं अमुक स्थान पर रहने वाला व्यक्ति हूँ, मैं ये पर्टिकुलर ऑक्यूपेशन में लगा हुआ हूँ, मैं डॉक्टर हूँ, मैं इंजीनियर हूँ, मैं एक बिजनेसमैन हूँ, मैं बच्चा हूँ, मैं किसी की वाइफ हूँ, मैं किसी का पति पिता हूँ। तो ये हमारी आइडेंटिटी एक्चुअली रियल आइडेंटिटी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये तो समय के साथ आइडेंटिटी हमारी चली जाएगी। जो हमारी रियल आइडेंटिटी है वो क्या है? हमारी जो रियल आइडेंटिटी वो है गोपी भरते और पद कमलय और दास दास अनुदास। कि जो भी हम भक्ति करने का प्रयास कर रहे हैं श्रील प्रभुपाद के अनुगत्य होके, वो केवल एक बात के लिए कर रहे हैं कि कैसे हम दास बने। तो ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। तो हमने अभी तक के सत्रों में देखा कि प्रहलाद महाराज ने बताया हमें कि श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम पाद सेवनम अर्चनम वंदनम Dasyam साख्यम आत्मनिवेदनम। तो ये Navadha Bhakti के नौ तरीके उन्होंने बताए। क्या क्या बताया हमें? उन्होंने बताया एक श्रवणम, श्रवण करना, एक कीर्तनम, किसका करना? विष्णु का करना, स्मरणम, पाद सेवनम, अर्चनम, वंदनम। तो ये सारे सत्र हम डिस्कस कर चुके हैं पिछली कुछ बार में। और आज हम बात करेंगे Dasyam, भगवान का दास कैसे बना जाता है। अब बात ये उठती कि भगवान का दास क्यों बनना है, हम बिना दास बने क्या हम भक्ति नहीं कर सकते? तो हम इस पे भी चर्चा करेंगे। ये भी हम चर्चा करेंगे कि एक्चुअली दास बनना क्या बहुत अच्छी बात है कि अच्छी बात नहीं है, क्योंकि नॉर्मली हम देखते हैं कि भौतिक जगत में कोई किसी का अगर सर्वेंट होता है, दास होता है, तो उसके साथ व्यवहार भी अच्छा नहीं होता और अंत में उसे हमेशा लगता रहता है कि कैसे मैं ये दासत्व छोड़ूं और मैं भी किसी का कहीं मालिक बन जाऊं। लेकिन भौतिक जगत में लोगों के साथ आदान प्रदान करना और भगवान के साथ आदान प्रदान करने में क्या अंतर है? अंतर ये कि भगवान अखिल रसामृत सिंधु है। सिंधु अर्थात पूरा एक ऐसा समुद्र, अखिल रस, सारे रस कहाँ पर हैं? भगवान के अंदर है। और इसीलिए जब सारे रस भगवान के अंदर हैं तो ये दास का रस भी भगवान से ही आता है। तो भगवान के जो पहले एक्सपेंशन है वो कौन है? बलराम जी। और बलराम जी से ये दास की जो भावना है, दासत्व है, इसका आविर्भाव होता है। तो दासत्व कहाँ से आरंभ होता है? बलराम जी से होता है। इसलिए बलराम जी को क्या कहते हैं हम? कि वो आदि दास हैं। वो सब दासों के भी, सब दासों के भी ऊपर, जहाँ से एक्चुअली फाउंटेन हेड है, जहाँ से चालू हो रही है ये कॉन्सेप्ट, वहाँ पर बलराम जी। तो हम कोई भी अगर दास बनने की भावना रखते हैं तो हमें किसके अनुगत्य होना पड़ेगा? बलराम जी से हमें सीखना पड़ेगा कि कैसे वो भगवान को हर रस में हर प्रकार से सेटिस्फाई करते हैं। तो इसलिए क्या कहा जाता है, बलराम जी में और भगवान में क्या अंतर है? बलराम जी और भगवान में दो ही अंतर, एक कलर का अंतर है जो हम सब जानते हैं, वर्ण उनके अलग-अलग हैं, और दूसरा जो अंतर है वो इस भाव का अंतर है कि एक जो है वो सेवक भगवान है, सेवा की आकांक्षी भगवान है, और एक जो है सेवा प्राप्त करने के लिए आकांक्षी हैं वो भगवान। और यही दासत्व का भाव फिर हम देखते हैं गोपियों में, यही दासत्व का भाव राधा रानी में है, और यही दासत्व हमको सीखना है। इसी को कहते हैं राधा Dasyam, अर्थात राधा रानी का हमें दास बनना है, गोपियों का दास बनना है। तो महत्वपूर्ण बात क्या है, आज जैसे हमने समझा कि अगर किसी व्यक्ति से पूछा जाए कि आप कौन हो तो वो क्या उत्तर देगा? वो उत्तर देगा कि मैं अमुक अमुक शहर में रहने वाला अमुक व्यक्ति हूँ, मेरा जन्म का स्थान, मेरी जन्म की तिथि ये है और मैं अभी ये कार्य में रत हूँ। लेकिन एक्चुअली हमारी आइडेंटिटी क्या है? एक्चुअली हम सब की आइडेंटिटी, जितने हम सब सुन रहे हैं, हम सब की एक ही आइडेंटिटी है, और वो क्या है? जीवेर स्वरूप है कृष्णेर नित्यदास। हम लोगों की सबकी एक ही आइडेंटिटी, और वो क्या है? जीव का एक ही स्वरूप है, और वो है कृष्ण का नित्यदास। अब ये लाइन हम सबने बहुत बार सुनी क्योंकि भक्ति हम कर रहे हैं, लेकिन जीवेर स्वरूप होए कृष्णेर नित्यदास। नित्य का अर्थ क्या होता है? नित्य का अर्थ होता है हमेशा, नित्य का अर्थ होता है अनइंटरप्टेड, नित्य का अर्थ होता है फ्रॉम जीरो टू इन्फिनिटी। तो इसलिए हम क्या है? जीवेर स्वरूप होए कृष्णेर नित्य दास। अब प्रॉब्लम क्या है, ये जो नित्य दास की हमारी आइडेंटिटी थी, इस नित्य दास की आइडेंटिटी को हम भूल गए और हमने क्या सोचा कि हम भगवान से अलग होके भी एंजॉय कर सकते हैं। और जब हमने ये सोचा कि हम भगवान से अलग रह के एंजॉय करेंगे तो हमने क्या किया, हमने भगवान से एक तरह से बोला कि हम आपसे अलग रह के एंजॉय करेंगे, आपके जैसा सुख सुविधा लेंगे जैसे आप लेते हो, हम किसी के दास नहीं बनना चाहते। तो भगवान ने हमें कहाँ डाल दिया? इस भौतिक जगत में डाल दिया। और अब हम क्या हो गए? तीन गुणों के अधीन आ गए और तीन गुणों के दास हो गए। हम अपनी इंद्रियों के दास हो गए। कोई ये कह सकता है कि मैं तो किसी का दास नहीं हूँ, लेकिन फिर भी वो परिवार का दास है, समाज का दास है, राष्ट्र का दास है, किसी ना किसी की सेवा तो हर व्यक्ति कर ही रहा है। अगर किसी और की नहीं कर रहा है तो उसने एक पालतू कुत्ता पाला हुआ है, उसकी सेवा कर रहा है, उसे रोज घुमाने ले जाता है। तो अंत अर्थ क्या है, हमारा स्वरूप ही है कि हम किसी ना किसी के दास बनेंगे, बट हम इस स्वरूप में एक विकृति ले आए हैं। और वो विकृति क्या है, हम बहुत अच्छे से नित्य रूप से भगवान के दास बन के प्रसन्न रह सकते थे, लेकिन वहां से छोड़ के हम कहाँ आ गए, इस धरती पे आ गए। इसीलिए कहते हैं जीवेर स्वरूप है कृष्णेर नित्य दास, कृष्णेर तटस्थ शक्ति भेदा भेद प्रकाश। तो हम भगवान की कैसी शक्ति है, तटस्थ शक्ति है। तटस्थ का अर्थ क्या होता है, ये भगवान की तीन एनर्जीज हैं ऐसा मान लीजिए। एक हायर एनर्जी है, एक ये भौतिक जगत की एनर्जी, और एक हम बीच में हैं। हम जो बीच में एनर्जी हैं वो चाहें तो आध्यात्मिक एनर्जी और आध्यात्मिक जगत में रहें भगवान के साथ, या हम इस भौतिक जगत में रहें जैसा हमने समझा। तो आप में से जो जो कंप्यूटर के बारे में, कोडिंग के बारे में जानते होंगे तो वो ये समझेंगे जो बात मैं आप कहूँगा कि अगर कोई कंप्यूटर का कोड लिखा जाता है और अगर उस पूरा कोड मान लीजिए पचास लाइन का है किसी एक प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने का, अगर उसमें से बीच में से एक लाइन भी हम हटा देंगे तो वो कोड फिर काम करना बंद कर देगा। उसी प्रकार से जैसे मैथमेटिक्स के अंदर अगर हम मैथमेटिक्स का एक कोई सम को हम सॉल्व कर रहे हैं और अगर एक गलती हमारी बीच में प्लस की जगह माइनस हो जाए तो आगे का पूरा सब कुछ, चाहे वो हमने बहुत अच्छे से भी किया हो, सब गलत हो जाएगा और हमारा उत्तर गलत निकलेगा। ऐसे ही हम जीवन में सब कुछ बहुत अच्छा करें, हमारी कोडिंग बहुत परफेक्ट लिखी हुई है, लेकिन अगर उस कोड में ये एक लाइन लिखना भूल गए हम कि जीवेर स्वरूप होए कृष्ण नित्यदास, तो अंत में क्या होगा, अंत में वो बात हमें समझ में नहीं आएगी, क्योंकि सारे कुछ का सार जो है वो भगवान के दास बनना है और वही भगवान का दासत्व हम नहीं स्वीकार कर पा रहे। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है हमारे कोड के लिए, हमारे जीवन के लिए। इसको याद कर लीजिए, लिख लीजिए, अपने मानस पटल पे अंकित कर लीजिए कि हमारा स्वरूप एक ही है और वह जीव का एक ही स्वरूप है, भगवान का नित्य दास बनना है। अब प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि हमारा दासत्व का अनुभव इस संसार में कभी भी अच्छा नहीं रहा। जब भी हमने किसी का दास बनने का प्रयास किया, हमको या तो शोषण किया गया हमारा, या हमें बहुत खराब तरीके से हमारे साथ व्यवहार किया गया, या हमें जो बोला गया था वैसा हमें रिटर्न नहीं मिला कि आप इतना काम कर दो हम इतना पैसा देंगे, लेकिन उतना नहीं मिला। तो ये जो हमारे अनुभव रहे, इस अनुभव के कारण हम डरते हैं, डरते हैं। हमको लगता है कि जैसे हम यहाँ दास बनते हैं तो लोग सब शोषण करते हैं, क्या मैं भगवान का दास बनूंगा तो क्या मेरा शोषण ऐसे ही तो नहीं होगा।
अब जब हम धीरे धीरे भगवान के बारे में जानने का प्रयास करते हैं तो हम भी एक एक सीढ़ी ऊपर चढ़ते हैं। तो कुछ लोग उस सीढ़ी पर हैं अभी अपने जीवन में, जहाँ पे उनको ये समझ में आता है कि हाँ मैं भगवान जो है बनना चाहता हूँ। तो एक सीढ़ी क्या होती है, लोगों को लगता है कि मैं ही भगवान हूँ, आज मैं भूल गया हूँ, मैं एक दिन भगवान बन जाऊँगा। तो ये जो भगवान बनने की प्रक्रिया, इसको कहते हैं मायावाद। और जो ऐसे मायावादी लोग होते हैं, उनसे अगर कहा जाए कि भगवान की सेवा करना है या दास बनना है, तो वो क्या बोलेंगे, अरे क्यों दास बनना, मैं स्वयं भगवान हूँ, मैं क्यों किसी का दास बनूँगा। तो एक पहली सीढ़ी तो क्या थी, हम दास के नाम से ही डर गए, क्योंकि समाज में हमने उनके साथ दुर्व्यवहार होते देखा। वो अगली सीढ़ी थी, हम भक्ति में तो पूरी तरह से नहीं आए, लेकिन हमको ये किसी ने पढ़ा दिया, सिखा दिया कि आप भगवान बन सकते हो, तो भी हम भगवान के दास बनने से दूर हो गए। तो ये जो जीवेर स्वरूप हो कृष्णेर नित्य दास, ये हम दोनों स्थितियों में नहीं कर पाए। इसलिए जीवेर स्वरूप हो कृष्णेर नित्य दास, ये जो अल्टीमेट टीचिंग है, अंडरस्टैंडिंग है, इसके लिए क्या करना पड़ेगा? इसके लिए हमें वैष्णविज्म में आना पड़ेगा, अर्थात भगवान को एक साकार रूप में समझना पड़ेगा और उनकी भक्ति में लगना पड़ेगा। जब हम उनकी भक्ति में साकार रूप में लगेंगे तो अंडरस्टैंडिंग है कि भगवान जो है विराट है और हम जो हैं वो छोटे से हैं, हम अणु हैं, वो विभु है। जब भगवान बड़े हैं तो नेचुरली बड़े की सेवा कौन करेगा, जो छोटा है, अर्थात ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, हम भगवान के भक्त बन जाएँगे। और यही बात भगवान भगवत गीता में कहते हैं। अगर आप 14 चैप्टर पढ़ें भगवत गीता का, तो भगवान कहते हैं कि मम च अव्यभिचारेण भक्ति योगेन सेवते। तो अव्यभिचारेण मतलब अनइंटरप्टेड रूप से अगर कोई भक्ति करता है तो क्या कर रहा है, वो मेरी सेवा कर रहा है। तो भगवान हर किसी की सेवा एक्सेप्ट नहीं कर लेंगे, ये भी बात है। आज अगर मैं सोचूं कि मैं भगवान का भक्त बनना चाह रहा हूं और आज ही से क्या भगवान मेरी सेवा लेने लगेंगे, वो मेरी सेवा लेने के लिए राजी हो जाएँगे, तो ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि अभी तो मैं बहुत ही अर्ली स्टेज में हूँ अपनी भक्ति के, तो मैं जो भी करूँगा भगवान उसके साथ रेसिप्रोकेट नहीं करेंगे। तो फिर कब होगा ऐसा समय जब भगवान रेसिप्रोकेट करेंगे? तो इसको हम समझते हैं कि भक्ति एक्चुअली किसी की मोनोपोली नहीं है, ये बात समझना चाहिए। भक्ति किसी की भी मोनोपोली नहीं है, अर्थात कोई सोचे कि मेरे पास धन कम है तो मैं भक्ति नहीं कर सकता, कोई ये सोचे कि मेरा ज्ञान कम है तो मैं भक्ति नहीं कर सकता, कोई ये सोचे कि मैं स्त्री या पुरुष हूँ इसलिए मैं भक्ति नहीं कर सकता। तो भगवान ने बहुत स्पष्ट रूप से हमें दिखाया, भागवतम के माध्यम से हमें समझाया। क्या समझाया? कि भक्ति एक्चुअली किसी एक वर्ण की, किसी एक व्यक्ति की, किसी एक जाति की बपौती नहीं है, भक्ति सबके लिए। इनफैक्ट भक्ति भगवान ने ये दर्शाया कि मनुष्य योनि में भी होना आवश्यक नहीं है। जैसे गरुड़ जी भगवान की भक्ति करते हैं और उनके दास हैं, तो लेकिन वो मनुष्य योनि में तो नहीं है। गजेंद्र ने भगवान की इतनी बढ़िया स्तुति और भक्ति की, तो क्या वो मनुष्य थे, राजा थे कहीं के? नहीं थे। ध्रुव महाराज, प्रहलाद महाराज जो पाँच वर्ष के बालक हैं, क्या वो बहुत ग्रोन अप, बहुत इंटेलिजेंट बॉयज या व्यक्ति थे? ऐसा नहीं था। बहुत साधारण सी समाज में भी हम देखें तो भक्ति में आगे बढ़ते हुए हम बहुत सारे ऐसे व्यक्ति को देख सकते हैं जिनमें अगर हम नॉर्मली सोचते कि ये क्या भक्ति में कभी आएँगे, तो हमें लगता है कि नहीं, ये कैसे भक्ति में आएँगे, ये तो अभी समाज में इतनी सारी चीज़ों में बिजी हैं। लेकिन ऐसा नहीं, वो भी जब भक्तों के संग में आते हैं तो वो भी भक्ति करने लगते हैं। तो हमने बहुत सारी ऐसी भागवतम के अंदर कथाएँ देखी हैं जिसमें भगवान सबको भक्ति अविरल रूप से देते हैं। वो ये नहीं करते हैं कि किसी को भक्ति देंगे और किसी को नहीं देंगे। तो इसलिए भगवान का दास कौन बन सकता है, अगर कोई प्रश्न पूछे आपसे, तो भगवान का दास हर वो व्यक्ति बन सकता है जो भगवान का दास बनने का इच्छुक है। प्रॉब्लम भगवान की तरफ से नहीं है, प्रॉब्लम हमारी तरफ से है कि हम कितना भगवान के साथ रेसिप्रोकेट करते हैं। जैसे भगवान कहते हैं ये यथा माम प्रपद्यन्ते तांस तथैव भजाम्यहम्। भगवान के दासत्व में जितना हम गहराई में जाएँगे, भगवान भी उतना ही हमारे साथ रेसिप्रोकेट करेंगे। तो जब भी भगवान के दास की बात होगी संसार में कहीं भी, और अगर हनुमान जी का नाम नहीं आएगा, मतलब वो विवेचना पूर्ण नहीं मानी जाएगी। ये भगवान का कथन है। तो भगवान के दासों में सर्वोपरि नाम है हनुमान जी का। और हम सब लोग हनुमान जी की विभिन्न जो उन्होंने अपने जीवन में लीला की, उन सबको हम जानते हैं कि किस प्रकार से जब से वो भगवान से मिले ऋषिमुख पर्वत के नीचे, तब से लगा के तो आज भी वो भगवान की सेवा में रहते हैं। तो ये दिखाया हनुमान जी ने कि किस प्रकार एक भक्त जो होता है वो अपनी पूरी इंटेलिजेंस को भी यूज करता है भक्ति करने में। ऐसा नहीं होता है कि वो आ, केवल अनुगत्य है तो वो अपना इंटेलिजेंस, अपना पावर नहीं यूज करता, लेकिन सारा पावर और पावरफुल होने के बाद भी वो कैसा रहता है, हमेशा विनम्र रहता है। तो हनुमान जी के पास इतने सारी शक्तियाँ हैं, लेकिन वो कैसे हैं, विनम्र है। तो एक दास को भी कैसा होना चाहिए, ऐसा ही होना चाहिए। भौतिक जगत में भी अगर हम देखें तो अगर आपका कोई सर्वेंट हो और वो बहुत एरोगेंट हो, हर बात में आपसे आर्ग्यू करता हो, तो क्या आप उसको सर्वेंट रखना चाहेंगे?
अगर आपको ऑप्शन मिले कि नहीं आपको ऐसा भी एक सेवक मिल सकता है जो आपकी बात सुनेगा, ध्यान से मानेगा और उसको पूर्ण करने का प्रयास करेगा जो आप उसको आदेश देंगे, तो आप ऐसे भक्त को या ऐसे सर्वेंट को बिल्कुल अपने साथ रखना चाहेंगे। तो यही बात हनुमान जी ने अपने जीवन में बताई। तो हनुमान जी की कथा में बहुत सारी बातें हैं जिन पे हम चर्चा कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि आज का सत्र मुख्यतः Dasyam पे है तो हम किसी और सत्र में हनुमान जी पर विस्तार से जब चर्चा करेंगे तो हम इन बातों को प्रमुख रूप से चर्चा करेंगे। लेकिन एक बात जो मैं करना चाहता हूँ वो ये है कि हनुमान जी को जब ये आदेश मिलता है रामचंद्र जी से कि जाइए आप सीता माता की खोज में साउथ इंडिया की तरफ जाइए और देखिए क्या आपको वहाँ पे कोई सफलता मिलती है। तो जब वहाँ पर उन्हें संपाति से भेंट होती है, उनकी संपाति से भेंट होने के पूर्व वो बहुत ज़्यादा दुखी हो चुके क्योंकि सारे उनके प्रयास विफल हुए और कहीं भी उन्हें सीता माता की कोई भी खबर नहीं मिलती है। और वो निर्णय कर लेते हैं कि इस तरह से वापस जाने से और ये बोलने से कि नहीं हम सीता माता को नहीं खोज पाए, इससे तो अच्छा होगा कि हम यहीं पर बैठें और सारा अपना अन्न जल सबका त्याग कर दें, फल भी ना खाएं और क्या करें, धीरे धीरे क्रश क्राय होके हम अपना जीवन त्याग देंगे। तो ऐसा सोच के सारे अंगद, जामवंत सब वहां पर घेरा बना के बैठे हुए हैं और सब अन्न जल उन्होंने त्याग दिया। तो ये संपाति जो है ये देखते हैं और संपाति जब इस बात को देखते हैं तो उन्हें लगता है कि ये क्या घेरा बना के बैठे हैं और ये हलचल नहीं हो रही, क्योंकि नॉर्मली वानर स्वभाव ऐसा नहीं कि वो एक स्थान पर बैठ जाए। तो वो फिर पूछते हैं और फिर जब उन्हें पता चलता है कि अच्छा, या उन्हें अपने भाई के बारे में भी पता चलता है, फिर उन्हें पता चलता है कि अच्छा ये सब सीता माता की खोज में, तो फिर वो बताते हैं कि रावण जो है ले गया है और लंका में उन्हें कहीं छुपा के रखा है। लेकिन लंका और जहाँ पर ये है इसके बीच में एक बहुत बड़ा समुद्र है जिसको पार करना है। अब ये समुद्र कैसे पार किया जाए? हनुमान जी को किसी कारण से ऐसा है कि शक्तियों का उन्हें अपना आभास नहीं है, और वो शक्तियों का आभास जब जामवंत जी कराते हैं तो हनुमान जी फिर भगवान का नाम लेकर क्रॉस करने के लिए एक बहुत लंबी छलांग लगाते हैं। ये जो हनुमान जी की छलांग है ये बहुत महत्वपूर्ण है। एक दास को कैसा होना चाहिए ये इस हनुमान जी की जो उन्होंने छलांग लगाई है उसमें वो दर्शाते हैं। अब नॉर्मली हम कथा सुनते हैं तो हमें लगता है ठीक है, एक पॉइंट ए से पॉइंट बी पे हनुमान जी ने जंप मार दिया और बहुत बढ़िया, वो वहां पहुंचकर उन्होंने बहुत अच्छे अच्छे अपने कारनामे किए। लेकिन जो बीच में उनके साथ होता है वो बड़ा इम्पोर्टेंट है।
अब विस्तार से हम कभी चर्चा करेंगे, लेकिन हनुमान जी जब जंप कर रहे हैं तो उन्हें सबसे पहले मैनाक पर्वत एक प्रपोजल देते हैं और उनका प्रपोजल क्या है कि आइए थोड़ी देर विश्राम कर लीजिए, इतना बड़ा कार्य करने जा रहे हैं और थोड़ा जब सुस्ता लेंगे तो फिर से आप आगे अपने कार्य पे निकल जाइए। तो हनुमान जी क्या करते हैं? हनुमान जी हाथ जोड़ते हैं, एक हाथ से मैनाक पर्वत को रिस्पेक्टफुली छूते हैं और बोलते हैं कि नहीं, अभी मेरा कार्य जो प्रभु ने दिया वो महत्वपूर्ण है। तो दास को कैसा होना चाहिए? दास को ऐसा ही होना चाहिए कि जब वो अपने प्रभु का कार्य करने के लिए उद्धत है तो उस समय उसे ये नहीं सोचना चाहिए कि मुझे सुख सुविधाएँ मिल जाएँ तो मैं कार्य और अच्छे से कर पाऊँ, मुझे इतने सारे लोगों का संग मिल जाए तो मैं कार्य अच्छे से कर पाऊँ, या मैं ये कार्य कर रहा हूँ तो 20 लोग मुझे रिकॉग्नाइज करें और मुझे बोलें कि अरे वाह, आप कितना बढ़िया कार्य कर रहे हैं। ये कुछ भी नहीं होना चाहिए। एक भक्त का या एक दास का भाव क्या होना चाहिए कि नहीं, मुझे कोई सुख सुविधाओं के लिए भगवान की सेवा नहीं करनी, मुझे तो सेवा इसलिए करनी क्योंकि वो मेरे प्रभु की आज्ञा है। इसी प्रकार से हनुमान जी को अगली जो मिलती है वो सुरसा मिलती है। तो सुरसा भी क्या है? सुरसा उनके मिशन को रोकने का प्रयास करती है, लेकिन हनुमान जी वहां भी अपना चातुर्य दिखाते हैं और वहां से भी वो उन्हें प्रसन्न करके आगे निकल जाते हैं। और फिर जब वो आगे उड़ रहे हैं तो फिर उन्हें लगता है कि ये मैं आगे क्यों नहीं बढ़ पा रहा हूँ, तो फिर उनका ध्यान जाता है कि एक सिंहिका है, सिंहिका ने उनकी शैडो को रोक रखा है। उसे ये सिद्धि थी कि वो किसी को शैडो से, उसकी परछाई से पकड़ सकती थी। सिंहिका क्या दर्शाती है और हनुमान जी सिंहिका के साथ क्या करते हैं? हनुमान जी ने सुरसा के साथ क्या किया? इंटेलिजेंटली ऑब्स्ट्रक्शन को रिलीव किया। अर्थात हम जब भक्ति में आएंगे और दासत्व के भाव से कोई सेवा करने का प्रयास करेंगे तो बहुत सारी रुकावटें आएंगी। रुकावटों में हमें अपना इंटेलिजेंस यूज करना है और रुकावटों से पार पाना है। जैसे हनुमान जी ने क्या किया, सुरसा ने जब अपना मुंह फैलाया तो वो बिल्कुल छोटे से हो गए, मुख में अंदर गए और बाहर निकल गए। बोले आपको यही तो वरदान है ना कि यहाँ से जो भी गुजरेगा आपके मुख से होके गुजरेगा, मैं आपके मुख में गया और बाहर निकल गया। तो इस तरह हमें भी इंटेलिजेंस यूज करना है। लेकिन सिंहिका के साथ हनुमान जी ने क्या किया? सिंहिका को हनुमान जी ने मृत्यु के घाट उतार दिया, क्योंकि सिंहिका क्या दर्शाती है? द्वेष। जब भक्ति में हम सेवा करते हैं और दास बनते हैं तो हमारे साथ और भी भक्त हैं जो दास बन रहे हैं और सेवा कर रहे हैं। जब हम देखते हैं कि अरे वो आगे बढ़ते जा रहे हैं तो हमको एक द्वेष होता है, ईर्ष्या होती है, और उस द्वेष में हम क्या करते हैं, उनकी प्रगति को रोकना चाहते हैं। तो जब भी हम किसी की प्रगति देखें भक्ति में तो हमको ये नहीं सोचना चाहिए कि कैसे मैं उसकी प्रगति रोकूं। हमें क्या सोचना चाहिए कि ये मेरे अंदर का द्वेष कैसे समाप्त होगा, इसके लिए मैं अपने वरिष्ठ भक्तों से चर्चा करूं और इसका उत्तर ढूंढूं। हम सबकी अपनी अपनी कमजोरियां हैं भक्ति में, इनको समझना चाहिए। कोई काम में ज़्यादा वशीभूत हो जाता है, कोई क्रोध में ज़्यादा वशीभूत होता है, किसी को ईर्ष्या का भाव ज़्यादा है। तो ये समझना पड़ेगा, हम हर एक को इंडिविजुअलाइज ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा। जो काम में ज़्यादा है उसका अलग इलाज होगा, जो द्वेष में ज़्यादा है उसका अलग इलाज होगा। अब हम सोचे नहीं हमारा द्वेष वैसा ही बना रहे और हमारा क्रोध भी वैसा ही बना रहे और हम भक्ति भी करते रहें, तो भक्ति तो हम दिखावे के लिए ऊपरी तौर पे करते रहेंगे, लेकिन वस्तुतः जो दासत्व की एक अभिमान होना चाहिए हृदय में और एक प्रसन्नता होना चाहिए कि मैं दास हूँ भगवान का, एक अभिमान होना चाहिए एक दास को। जैसे हनुमान जी को अभिमान है कि वो रामचंद्र जी के दास हैं। इसलिए जब रावण उनको देखते हैं हनुमान जी को, तो अगर आप वाल्मीकि रामायण पढ़ेंगे तो उसमें एक प्रसंग आता है जिसमें रावण सोच रहे हैं कि ये इतनी शक्ति इस वानर के पास कहाँ से, तो वो पूछते हैं हनुमान से कि हनुमान बताओ ये शक्ति आपके पास कहाँ से। हनुमान जी बड़ा सुंदर उत्तर देते हैं। हनुमान जी क्या कहते हैं उनसे? हनुमान जी कहते हैं कि हे रावण, ये शक्ति वहीं से आ रही है जहां से आपकी शक्ति आती है। अर्थात ये वैसा ही उत्तर है जैसा प्रहलाद महाराज को जब हिरण्यकशिपु पूछते हैं कहाँ से आ रहा है, सब कुछ तो भगवान से ही आ रहा है। रावण का ऐश्वर्य भी कहाँ से आ रहा है, वो भी भगवान का ही ऐश्वर्य है। और जब दासत्व में ऐसा भाव रहता है तो हमारे जो भी प्रोजेक्ट्स होंगे वो कभी रुकेंगे नहीं, तो और अच्छे से ही हम करके आएंगे। जैसे हनुमान जी का प्रोजेक्ट केवल इतना था कि जाते, सीता माता की खोज खबर लेते और आके रामचंद्र जी को बताते, लेकिन साथ साथ में क्या हो गया, लंका दहन भी हो गया। तो ऐसे ही जब हम पूर्ण रूप से समर्पित होकर दासत्व के भाव में रहेंगे तो भगवान हमें और बड़ा प्रोजेक्ट दे देते हैं कि अच्छा इतना क्यों, इससे ज्यादा करो, ये भी करो। और वो बड़ा प्रोजेक्ट करते हुए भी हमें कोई परेशानी नहीं होगी। ये डिस्क्रिप्शन आता है रामायण के अंदर कि जब हनुमान जी की पूंछ में अग्नि लगाई जा रही है तो एक राक्षसी जो है वो जाके सीता माता को बताती है कि वो हनुमान जो आया था वो उसको तो पूंछ में आग लगाई जा रही है। तो सीता माता क्या करती है, सीता माता हाथ जोड़ के प्रार्थना करती हैं। और किसको प्रार्थना करती हैं, वो प्रार्थना करती हैं अग्निदेव को। कहती हैं कि अगर मैं पतिव्रता हूं और अगर मैंने आज तक कोई भी पर पुरुष का अपने मन में एक बार भी ख्याल नहीं आया, तो ये जो मेरा बालक है हनुमान, इसको इस अग्नि को छूना भी नहीं चाहिए। ये प्रार्थना है सीता माता। इसलिए जब हनुमान जी देखते हैं कि मेरी पूंछ में आग लग रही है लेकिन मुझे तो ठंडा लग रहा है, मुझे तो बिल्कुल भी अग्नि का आभास नहीं हो रहा, तो ये अग्नि का आभास क्यों नहीं हो रहा है हनुमान जी को? क्योंकि वो सीता माता की प्रार्थना उनके साथ में।
क्यों वो इतने बड़ी लंका को अकेले आग लगाने में सक्षम हो जाते हैं? और फिर भी वो इंटेलिजेंट है। वो अपनी पूंछ को बुझा के तुरंत जाके देखते हैं कि जहाँ सीता माता बंदी है वहाँ तो आग नहीं पहुँच गई। तो वो तब भी इतने इंटेलिजेंट हैं कि ऐसा नहीं कि क्रोध में आ गए हैं बोले सब जला देंगे, खाक कर देंगे। कई बार होता है प्रोजेक्ट जब मिलता है किसी को भक्ति में कोई कार्य दिया जाता है तो वो इस भाव से करता है कि बस I am the doer, I will do everything and anything. तो ये भाव भी नहीं रहना चाहिए। और इसीलिए हम देखते हैं कि बाद में जब <clears throat> लक्ष्मण जी को मूर्छित हो जाते हैं तो उस समय उन्हें बुलाया जाता है कि आप ही अकेले हैं जो कुछ कर सकते हैं, और वो करते भी हैं। और वो क्लासिक हम कभी डिस्कस करेंगे, इतने सारे लेसन्स हैं उस एक लीला के अंदर हनुमान जी के। तो हनुमान जी जैसे दासत्व का भाव किसी का नहीं हो सकता। तो इसीलिए कहते हैं कि मनोजवम मारुत तुल्य वेगम जितेंद्रियम बुद्धिमताम वरिष्ठम वातात्मजम वानोरयूथ मुख्यम श्री रामदूतम शरणम प्रपद्ये। तो भगवान श्री राम के दूत कौन हैं? हनुमान जी। और कैसे हैं वो? मनोजवम मारुत तुल्य वेगम, मारुत के तुल्य का वेग है उनका, जितेंद्रिय है, लेकिन इतना पावर होने के बाद ऐसा नहीं कि कहीं भी उनकी इंद्रियाँ जो है वो दे देती हैं, वेग को स्थान दे देती हैं, ऐसा नहीं होता। अखंड ब्रह्मचारी हैं, बुद्धिमताम वरिष्ठम, लेकिन उतने ही इंटेलिजेंट भी हैं और वरिष्ठ भी हैं, इतने सीनियर भी हैं। तो ऐसे वानुर युथ मुख्यम, सारे वानरों में मुख्य कौन है? हमारे हनुमान जी। लेकिन उनका मेन गुण क्या है? उनका मेन गुण जितेंद्रिय होना नहीं है, बुद्धिमता नहीं है, वरिष्ठम नहीं है, मारुतुल्य वेगम भी नहीं है। उनका जो मेन गुण है वो राम के दूत है, वो राम के दास हैं। और कैसे दास हैं कि वो देखते हैं एक बार सीता माता को सिंदूर लगाते हुए, तो पूछते हैं कि माते क्या लगा रहे हैं आप बीच में, यहाँ पे सिंदूर क्या है? तो बोले ये सिंदूर है, ये लगाने से रामचंद्र जी की आयु बढ़ती है और रामचंद्र जी पे विपत्तियाँ नहीं आएँगी। तो हनुमान जी सुन लेते हैं इस बात को और वो जाते हैं और पूरा सिंदूर में अपने पूरे शरीर को कर लेते हैं। आज भी आप कहीं भी हनुमान जी के मंदिर जाएँगे तो सिंदूर का लेप लगाया जाता है, चोला चढ़ाया जाता है। क्यों होता है? क्योंकि उनके मन में भाव है कि अगर इतना सा सिंदूर लगाने से रामचंद्र जी को सुख मिलता है और उनकी विपत्तियाँ कम होती हैं, तो बोले मैं पूरे शरीर पे लगा लेता हूँ, क्या प्रॉब्लम है? ये भाव होता है दास का कि अगर मेरी थोड़ी सी सेवा से मेरे स्वामी को सुख मिलता है तो क्या परेशानी, मैं इससे ज्यादा बड़ी सेवा नहीं कर सकता क्या? और हमारे साथ क्या होता है, जब हमें सेवा मिलती है प्रभु जी आज नहीं, कल कर देंगे, आज थोड़े बिजी हैं, कल अगली बार देख लीजिएगा, आप अभी किसी और को दे दीजिए। या हमें मिल जाती तो हम चार जगह फ़ोन करके प्रयास करते कि किसी और को टिका दें हम सेवा। हनुमान जी ऐसा नहीं करते। हनुमान जी अंगद को नहीं बोलते बेटा तुम छलांग लगाओ यार, देखो कहाँ तक पहुँचते हो, कोई बात नहीं वापस नहीं आ पाओ, वहाँ से फ़ोन करके बता देना क्या हुआ, मिल गई सीता माता की नहीं। हनुमान जी कहते हैं कि नहीं, हर कार्य जो मुझे मिला है वो मैं करूंगा और ऐसा करूंगा कि भगवान संतुष्ट हो जाएं। इसीलिए श्री रामचंद्र जी गले लगा लेते हैं। हनुमान जी की सेंसिटिविटी कितनी है, हनुमान जी की सेंसिटिविटी इतनी है कि जब वो सीता माता की खोज खबर ला के जब वो रामचंद्र जी से मिलने वाले हैं तो सब वानर बीच में रुक जाते हैं कि थोड़ा खा पी लें। बोले नहीं नहीं, अब कोई विश्राम नहीं, राम काज में कोई विश्राम नहीं, तुरंत मैं जाके पहले रामचंद्र जी से मिलूंगा। और रामचंद्र जी देखते हैं कि ये आ रहे हैं और वो एकदम से खड़े हो जाते हैं। लक्ष्मण जी बताते हैं कि हनुमान आया है। तो नॉर्मली क्या होता, आता व्यक्ति अपना कुशल बताता, अरे कितना प्रयास करना पड़ा, बड़ी मुश्किल से देखो ऐसा सब करके, ऐसा कुछ नहीं। क्या करते हैं हनुमान जी? हनुमान जी बोलते हैं, वो संस्कृत में वाल्मीकि रामायण में है कि नॉर्मली हम क्या कहते हैं कि मैंने सीता को खोज लिया है, लेकिन हनुमान जी क्या कहते हैं, सीता मैंने खोजी। मतलब वर्ड पहला क्या बोलते हैं वो, सीता। इसलिए बोलते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि रामचंद्र जी को एक क्षण का भी जो है वो विरह बर्दाश्त नहीं है और वो बिल्कुल एक्सट्रीम अपने इमोशंस में है कि कोई उन्हें बता दे कि सीता माता कहाँ है। इसलिए वो पहला वर्ड सीता बोलते हैं और रामचंद्र जी समझ जाते हैं कि हाँ हनुमान ने खोज लिया है सीता को, और वो तुरंत उन्हें गले लगा लेते हैं। तो ऐसा होना चाहिए दास को। दास कैसा होता है? दास ऐसा होता है जो भगवान के लिए सारे संकटों को अपने सर पे लेने के लिए एकदम हमेशा तैयार रहता है। इसलिए दासत्व का दूसरा जो सबसे बड़ा उदाहरण है वो है दारुक। अब ये दारुक कौन है? हम में से बहुत सोने शायद दारुक का नाम भी ना सुना हो। दारुक हैं भगवान श्री कृष्ण के रथी, जो भगवान श्री कृष्ण का रथ चलाते हैं। तो ये कहाँ रहते हैं? ये द्वारका में रहते हैं और भगवान श्री कृष्ण की द्वारका की जितनी लीलाएं हैं और हस्तिनापुर और कुरुक्षेत्र की जो लीलाएं हैं उसमें दारुक जो हैं उनका बहुत बार महाभारत आप पढ़ेंगे तो नाम पढ़ेंगे। तो दारुक क्या करते हैं? भगवान को सब जगह ले जाते हैं। तो जब शिशुपाल और रुक्मणी वाला अध्याय आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि शिशुपाल और बाकी सब लोग घेर के तीर चला रहे हैं, तो उस समय दारुक को बहुत सारे तीर लग जाते हैं।
और दारुक घायल हो जाते हैं, लेकिन वो हमेशा रथ को आगे आगे चलाते रहते हैं। क्यों? क्योंकि वो एक महान सेवक है। तो महान सेवक कैसा होता है? महान सेवक अपनी संतुष्टि नहीं देखता है। महान सेवक ये नहीं देखता है कि मेरा कन्वीनियंस कहाँ है। नहीं तो वो क्या कहते हैं, बोले अरे बहुत लड़ाई हो रही है, एक काम करो हम साइड से निकल लेते हैं, ये लड़वड़ लेंगे, फिर आखिरी में आके फिर ज्वाइन कर लेंगे इनको। तो ऐसा नहीं है। भगवान का जो सेवक होता है वो क्या करता है, नहीं जो भी है थिक और थिन जो है उसमें I am there to help you. तो अगर आप और वैष्णव साहित्यों को पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि एक्चुअली सर्वेंट्स के भी टाइप्स होते हैं, दास के भी बहुत सारे टाइप होते हैं। उनमें से चार महत्वपूर्ण तरह के दास होते हैं। एक, जिन दासों का अपॉइंटमेंट होता है, जैसे ब्रह्मा जी हैं तो उनको उनकी कुर्सी पे कोई बैठाता है, कौन बैठाता है? भगवान बैठाते हैं, तो वो भगवान के दास हैं, अपॉइंटेड दास हैं। फिर उसके बाद में दासत्व का दूसरा टाइप क्या होता है, ऐसे दास जो भगवान जिनको प्रोटेक्ट करके रखते हैं, मतलब शुरू से जो है वो हमेशा सेवा निष्ठा में रहे हैं, ऐसे महान भक्त जैसे कि इंद्र और इक्ष्वाकु, श्रुतदेव, ये सब की कथाएं आप जब भागवतम में पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये वो हैं जिनको हमेशा प्रोटेक्शन भगवान से मिलता है। तो हम सब हमेशा प्रश्न पूछते हैं कि इंद्र को भगवान हमेशा क्यों प्रोटेक्शन देते हैं, एक्सेप्ट एक या दो लीलाओं के अलावा हमेशा इंद्र को प्रोटेक्शन दिया जाता है, क्योंकि वो भगवान का प्रॉमिस है कि जो भी इंद्र रहेगा उसको भगवान प्रोटेक्शन देंगे, क्योंकि वो सारे देवताओं का जो हेड है, तो उसको प्रोटेक्शन देना भगवान का प्रॉमिस है। और इसी प्रकार से कॉन्स्टेंटली भगवान के सेवक भी हैं जो हमेशा भगवान की सेवा में रहते हैं। वो कौन है? जैसे उद्धव है, जैसे अभी हमने दारुक का उदाहरण लिया, सत्यकी है, उपनंद है, भद्र है, ये भगवान के कांस्टेंट नित्य सेवक हैं जो हमेशा भगवान की सेवा में रहते हैं। तो प्रश्न उठता है कि ये सब क्यों इतनी सेवा करते हैं अलग अलग तरीके से, अलग अलग इतने सारे भक्त भगवान की सेवा में क्यों लगे रहते हैं, क्या इनको भगवान से मिलता है? तो एक्चुअली भगवान से कुछ भी नहीं मिलता है, क्योंकि भगवान तो कुछ ऐसे सामने तो देते नहीं है, जैसे कि कोई किसी की सेवा करे तो मंथ के एंड में उसे एक चेक मिल जाता है, या बैंक बैलेंस में एनईएफटी ट्रांसफर हो जाता है कि हाँ इस बार की पे आ गई आपकी। भगवान तो कोई पे नहीं दे रहे, हमें तो कहीं बैंक बैलेंस में पे दिखती नहीं है। तो फिर क्या उनको ऐसा मिलता है, या क्यों हम सोचें कि हम भगवान के दास बने? क्योंकि हमारी अभी तो भौतिक बुद्धि है, तो हमें लगता है कि रिटर्न क्या है भैया, रिटर्न बताओ। रिटर्न अगर होगा इम्पोर्टेंट करने जैसा तो हम करेंगे भक्ति, नहीं तो नहीं करेंगे।
तो एक्चुअली हमारा दासत्व का भाव क्या होना चाहिए? दासत्व का भाव बिल्कुल कभी भी ये नहीं होना चाहिए कि मुझे रिटर्न क्या मिलेगा। हम किसी भी तरह से हमारी भक्ति में संलग्न हो, कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि मुझे इसके बदले में क्या मिलेगा, क्योंकि जैसे ही हम ये सोचते हैं कि ये मेरे एक्शन के बदले में क्या मिलेगा, तो वो कर्म के लेवल का स्तर का हो गया, वो भक्ति के लेवल का नहीं हुआ। भक्ति कैसी होती है? भक्ति होती है अहेतु की अप्रतिहता, कोई हेतु नहीं होना चाहिए। तो बिना हेतु के जब हम दास बनते हैं तब वो सही दासत्व है। इसीलिए सबसे अच्छा तरीका क्या है? सबसे अच्छा तरीका ये है कि हम जो भगवान के भक्त हैं उन भक्तों के दास बने। क्यों क्यों ऐसा करें? क्योंकि भगवान के डायरेक्ट दास बनना थोड़ा सा मुश्किल काम है। इसलिए मुश्किल काम है क्योंकि भगवान के दास बनने के लिए बहुत सारा प्यूरिफिकेशन, शुद्धिकरण चाहिए जो हमारे लिए अभी संभव नहीं। लेकिन हम भगवान के जो दास हैं, उनके जो दास हैं, उनके जो दास हैं, उनके दास तो बन सकते हैं। जैसे हमने देखा अभी कि गोपिर भर्ती और पद कमले और दास दास अनुदास। तो एक महान राजा हुए कुलशेखर, उन्होंने बहुत सुंदर एक पुस्तक लिखी जिसका नाम है मुकुंद माला स्त्रोत, और श्रील प्रभुपाद को ये बहुत प्रिय पुस्तक है। और उस उन पुस्तक का प्रभुपाद ने पर्पस भी लिखे हैं और उन्होंने उसको पब्लिश भी किया मुकुंद माला स्त्रोत को। तो उसके अंदर एक श्लोक आता है जो प्रभुपाद बार बार जब भी दासत्व की बात होती तो इस श्लोक को वो कोट करते हैं। और वो क्या कहते हैं कि मत जनानाम फलम इदम मधु कैट भारे मत प्रार्थनीय मद अनुगर्ष एष एव त्वाद भर्त्य भर्त्य परिचारक भर्त्य भर्त्य भर्तस्य भर्त्य इति माम स्मर लोकनाथ। तो क्या कह रहे हैं वो कि मेरे दासों के दासों के दासों के दासों के दासों के, ऐसे मतलब कि एक पूरी चेन है। और प्रभुपाद वहां पे तात्पर्य में समझाते हैं कि ये ऐसा क्यों लिखा, ऐसा क्यों नहीं लिख दिया कि भगवान जो कैटभ और मधु को मारते हैं दानवों को, उनकी मैं डायरेक्ट जो है वो सेवा कर लूं या डायरेक्ट दास बन जाऊं। उन्होंने ऐसा क्यों बोला कि भर्त भर्त परिचारक भृत्य भृत्य भृत्यस्य भृत्य इति माम स्मर लोकनाथ, इतनी बार भृत्य भृत्य क्यों बोला, इतनी बार सर्वेंट क्यों बोला? तो श्रील प्रभुपाद समझाते हैं कि हमेशा भक्तों के थ्रू भगवान के पास जाना सेफ है, क्योंकि भक्त जो शुद्ध भक्त हैं, प्रामाणिक भक्त हैं, वो अच्छे से भगवान की भक्ति कर रहे हैं और उनका एम एक ही है कि भगवान को किस तरीके से प्रसन्न किया जाए, और भगवान उनसे प्रसन्न भी रहते हैं। तो हमको क्या करना है, हमको तो इनसे पूछना है कि मैं आपको कैसे प्रसन्न कर दूं, क्योंकि अगर मैं आपको प्रसन्न कर दूंगा तो भगवान तो ऑटोमेटिकली मुझसे प्रसन्न हो जाएंगे, और अगर मैं डायरेक्ट प्रसन्न करने जाऊंगा तो बड़ी मुश्किल बात है। जैसे कि प्रभुपाद इसमें बहुत अच्छा उदाहरण देते हैं कि एक बहुत मिलियनेयर आदमी है करोड़पति, अरबपति आदमी, अब आपकी तो कोई पहचान नहीं है और कोई आपकी कोई ऐसी लिंक नहीं है कि आप उससे मिल सको। लेकिन अगर आप उसके घर के कुत्ते बिल्ली से भी प्यार करने लगोगे और वो देखेगा कि अरे ये मेरे कुत्ते को कौन सहला रहा है, कौन उसकी सेवा कर रहा है, तो वो क्या बोलेगा, अरे कौन है वो आदमी, बुलाना जरा उसको, तो आपकी उससे बात हो जाएगी। तो प्रभुपाद कहते हैं कि इसी प्रकार से भगवान भी देखेंगे कि अरे मेरा प्रिय भक्त, देखिए भगवान हमारी तरफ तो नहीं देखते हैं, लेकिन भगवान अपने प्रिय भक्त श्रील प्रभुपाद की तरफ तो हमेशा देखते हैं। तो जब वो देखेंगे वहां तो हमें, हम भी दिख जाएंगे साइड में कि अरे ये प्रभुपाद की सेवा कौन कर रहा है। भगवान गुरु महाराज की तरफ देखते हैं, तो जब वो गुरु महाराज की तरफ देखेंगे, साइड में हम भी खड़े दिख जाएंगे सेवा करते हुए, बोले ये कौन है साइड में खड़ा हुआ, अच्छे से अपने गुरु की सेवा कर रहा है। तो हमारा एम क्या होना चाहिए, हम भक्तों की सेवा करें। डायरेक्टली भगवान की सेवा करना बहुत मुश्किल है। इसीलिए भगवान इस बात को कह चुके हैं कि ये मैं भक्त जना पार्था न मैं भक्त जना। तो बोले जो कहते हैं कि मैं भगवान का भक्त हूं, बोले वो मेरे भक्त नहीं है कैटेगोरिकली। मेरे भक्त कौन है? जो ये कहते हैं कि मैं आपके भक्तों का भक्त हूं। सिंपल सी बात। दूसरा कारण क्या है, क्यों हम भक्तों के थ्रू भगवान की सेवा करना चाहते हैं, दासत्व हम भक्तों का क्यों स्वीकार करना चाहते हैं? दूसरा महत्वपूर्ण कारण उसी परपट में श्रील प्रभुपाद बताते हैं और वो कहते हैं कि नेचुरली एक भक्त को क्या होना चाहिए, विनम्र होना चाहिए। और विनम्रता की पहचान क्या है, अपने आप को तृण से भी हीन समझना। जब हम तृण से भी हीन समझते हैं तो हमको क्या समझना चाहिए कि मैं इतना हीन हूं कि मैं तो किसी भी तरीके से भगवान से लिंक नहीं कर सकता, क्योंकि मैं तो बहुत ही हीन व्यक्ति हूं, लेकिन मैं भक्तों की सेवा कर सकता हूं। तो इस प्रकार से हमारा ये जो विनम्रता का भाव है ये भी कब परिलक्षित होता है, जब हम भक्तों के थ्रू भगवान के पास जाते हैं। और सबसे प्रामाणिक भक्त हमें कौन मिल सकते हैं, हमारे गुरु महाराज। इसीलिए भगवत गीता में भगवान कहते हैं कि तत्विधि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेशन्ति ते ज्ञानम ज्ञानिना तत्वदर्शिना। तो क्या कहते हैं, तत्विधि प्रणिपातेन, अर्थात गुरु के पास जाए तो प्रणिपात करें, प्रणाम करें। तत्विधि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया, और फिर प्रश्न पूछें, और फिर क्या करें, सेवा भी करें। कई लोग जाते हैं गुरु वर्ग के पास, प्रणाम भी कर लेते हैं, प्रश्न भी पूछ लेते हैं, लेकिन सेवा नहीं करते। तो सेवा का भाव रख के गुरु वर्ग के पास जाएंगे तो हमारी विनम्रता वहां दिखती है, और जब हमारी विनम्रता गुरु महाराज को दिखेगी तो वो हमें भक्ति का धन जो है वो दे देंगे। इसलिए बहुत महत्वपूर्ण है कि हम दास बने। हम दास अभी भी हैं, हम अपने इंद्रियों के दास हैं, हम समाज के नियमों के दास हैं, हम अपने परिवार के लोगों के दास हैं, हम किसी ना किसी के दास तो अभी भी हैं, तो क्यों ना हम सीधे भगवान के दास बने।
और ये जो दासत्व का भाव अब हम जागृत करने का प्रयास कर रहे हैं, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, ये जब हम मंत्र करते हैं तो हम भगवान से क्या मांग रहे हैं? भगवान से सेवा मांग रहे हैं, भगवान का दास बनने का प्रयास करने का अनुभव मांग रहे हैं। हम राधा रानी से ये प्रार्थना कर रहे हैं कि किसी प्रकार से आप मुझे भगवान श्री कृष्ण की सेवा में लगाओ। तो ये इतने करोड़ों जन्मों के पुण्य के बाद ये समय आया है कि आज हम ये कह सकते हैं कि हम भगवान के दासत्व के बारे में सुनने और समझने का प्रयास कर रहे हैं। नहीं तो हमारे कितने सारे जन्म ऐसे ही निकल गए जब हमें भगवान के दासत्व के बारे में चर्चा ही नहीं मिली, कभी हमें पता ही नहीं चला। इसीलिए बहुत जरूरी है, इसीलिए कहा जाता है कि कृष्ण तब पुण्य हवे भाई। कब ऐसा पुण्य आएगा कि मैं भगवान के बारे में जानूंगा? और जब ऐसा पुण्य का समय आता है तो फिर हम भगवान की भक्ति में लगते हैं, तब हम शास्त्रों का अध्ययन करते हैं। फिर हम समझते हैं कि भगवान के दासों में हनुमान जी भी हैं, हम समझते हैं कि दारुक भी हैं, इतने सारे देवता भी सब भगवान की ही दासत्व में कार्य कर रहे हैं। और फिर सबसे महान भगवान के दास कौन है? गोपियां हैं, श्रीमती राधा रानी है, बलराम जी हैं। तो इसीलिए वो क्या कहती हैं गोपी गीत में, शरद उदास ये साधु जात सर सरजी जो जरा श्री मुषादर्शा, सुरत नाथ थे अशुल्क दासिका, वरद निघ्नतो नेह किम वरद। तो क्या कहते हैं, सुरत नाथ थे अशुल्क दासिका। तो गोपियां क्या कह रही हैं, अशुल्क दासिकाएं हम। अशुल्क का अर्थ होता है कि कोई वेतन नहीं ले रही हैं, कोई रेम्यूनरेशन नहीं चाहिए उनको, अशुल्क दासिकाएं बोले। हम केवल plain, we are just your devotee, that's all, we are just your servant. तो दास बनने से क्या मिलेगा हमें? तो दास बनने से पहली जो चीज मिलती है वो है ब्लेसिंग्स। ब्लेसिंग्स मतलब भगवान और हमारे गुरु वर्ग की कृपा हमें मिलती है। जैसे कि हम शबरी की कथा में देखते हैं कि मतंग ऋषि ने उन्हें बोल दिया कि एक दिन राम जी आएंगे, तो वो कई वर्षों दशकों तक हर दिन जो है पूरी तैयारी कर रही हैं, आश्रम को साफ कर रही हैं, हर दिन उनके लिए कुछ योजना बना रही हैं कि ऐसे राम आएंगे, इस रास्ते से आएंगे और ऐसे मैं उनको प्रणाम करूंगी। और क्योंकि वो गुरु की बात पे अडिग हैं और करती जा रही हैं, ये किसी दिन प्रश्न नहीं उठा रही हैं, तो क्या हो रहा है, अंत में भगवान को आना पड़ा। तो इसी प्रकार जब हम दासत्व के भाव में रहेंगे तो जैसे शबरी को भगवान राम के दर्शन हुए, ऐसे ही हमें भी दर्शन होंगे। इसी प्रकार से दासत्व का दूसरा बहुत बड़ा हमारे जीवन में क्या परिणाम होता है, वो होता है कि हम एक्चुअली अंदर से और बाहर से स्वच्छ और सुंदर हो जाते हैं। और इसका उदाहरण कौन है?
कुब्जा जो बहुत कुरूप है और कई समय से वो कंस की सेवा में लगी है, लेकिन क्या मिला उसे? कुछ नहीं मिला। उसको तो पीछे बड़ा सा हंचबैक है, बड़ा सा उसके कुबड़ निकला हुआ है, ऐसे झुक के चलती है। और फिर वो देखती है दो सुंदर बालक कृष्ण और बलराम, और उसके मन में भाव आता है अरे इन दोनों को ये जो मैं ले जा रहा हूँ इन्हीं को अर्पित कर देती हूँ। तो वो बहुत सुंदर सा टीका लगाती हैं येलो कलर का भगवान श्री कृष्ण को, और ब्लू कलर का टीका लगाती हैं वो बलराम जी को। और भगवान क्या करते हैं? भगवान ऐसे उसकी ठुड्डी पकड़ते हैं और ऐसे एक सेकंड में उसकी वहीं सर्जरी करके स्पाइन सीधा कर देते हैं। तो क्या हुआ, एक जो कुबड़ कुरूप स्त्री थी वो सबसे सुंदर स्त्री बन जाती है। कैसे बन जाती है? दास बनने के कारण। भगवान के जब हम दास बनते हैं तो ये हमें मिलता है। कई बार हमको लगता है हम तो दास बनने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन हमारे हर प्रोजेक्ट तो फेल हो जाते हैं। हम जो करने का प्रयास करते हैं, बुक डिस्ट्रीब्यूशन तो कोई नहीं लेता है, कीर्तन करते हैं तो कोई नहीं सुनता है, तो क्या करें हम? हम मंदिर में भी हम सेवा नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या करें हम? तो ऐसा कभी नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि भगवान ये कभी देखते ही नहीं है कि आपने जो दास से भाव से कार्य किया उसका परिणाम क्या हुआ। भगवान तो आपका भाव देखते हैं। इसका उदाहरण कौन है? देखिए, जटायु को टेक्निकली हम देखें तो जटायु सीता माता की रक्षा नहीं कर पाए। अंत में रावण ने उनको भी लहूलुहान कर दिया और सीता माता को भी ले गए। तो वैसे तो जटायु क्या हो गए, अपनी दास के भाव में फेलियर हो गए, फेल हो गए। लेकिन भगवान श्री राम ने उन्हें अपने गोदी में बैठाया और अंत क्रिया की उनकी जैसे कि वो अपने पिता की करते। तो जटायु सक्सेसफुल हुए कि अनसक्सेसफुल हुए? टेक्निकली देखें तो अनसक्सेसफुल हुए, लेकिन भगवान के भाव में वो सक्सेसफुल हुए।
सफल हुए।
इसी प्रकार से अर्जुन जो है, अर्जुन को हम देखें तो सक्सेसफुल हुए वो। अर्जुन जो है वो लड़ाई जीत गए, लेकिन भगवान ने ये भेद नहीं किया कि नहीं जटायु तो प्रोजेक्ट में फेल हो गया इसलिए मैं उसके साथ रेसिप्रोकेट नहीं करूंगा। भगवान ने रामचंद्र जी के रूप में उनसे भी रेसिप्रोकेट किया और भगवान श्री कृष्ण के रूप में अर्जुन से भी किया। तो ये जो दासत्व का भाव है ये हमें अंदर से प्यूरिफाई करता है। और क्या चीज प्यूरिफाई करता है? क्योंकि जिस मोमेंट हम हाथ जोड़ के बोलते हैं कि दासो अस्मि, मैं आपका दास हूं, क्या हो रहा है? मैं सामने वाले का दासत्व स्वीकार कर रहा हूं, मैं उसको स्वामी मान रहा हूं। इस प्रकार से मैं एक सबसे बड़ा कारण जिस कारण से मैं इस धरती पर आया था, और वो क्या था? वो था मेरा ईगो, मेरा अहंकार, मिथ्या अहंकार। उस मिथ्या अहंकार को मैं प्यूरिफाई कर रहा हूं। तो दास क्यों बनना है? क्योंकि मिथ्या अहंकार को जब तक हम साफ नहीं करेंगे, दासत्व का भाव अंदर से पूरी तरीके से आएगा नहीं। लेकिन मिथ्या अहंकार साफ करने का तरीका भी दास बनना ही, उसके लिए मेडिसिन और कोई नहीं है।
जैसे किसी को जॉन्डिस हो जाता है तो उसको शुगर दी जाती है खाने के लिए। शुगर उसको कड़वी लगती है, लेकिन अगर वो खाता रहेगा तो धीरे धीरे उसका जॉन्डिस ठीक हो जाएगा। ऐसे ही दासत्व का भाव शुरू में कड़वा लगता है लगता है अरे <clears throat> क्या काम दे दिया ये, क्या हम सर्वेंट बनने आए थे, हम तो भक्ति करने आए थे। लेकिन अगर हम करते रहेंगे करते रहेंगे तो अंदर से प्यूरिफाई होते होते एक समय आएगा कि हम उसमें आनंद लेने लगेंगे और हमारे स्वामित्व का भाव, हमारा मिथ्या अहंकार समाप्त हो जाएगा। क्यों? क्योंकि नित्य सिद्ध कृष्ण प्रेम साध्य कबू नय, श्रवणादि चित्त शुद्ध करिए उदय। <clears throat> तो ये जो भी हम श्रवण की विधि अपना रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं भक्ति करने का, इस सबसे हम क्या कर रहे हैं? कहीं बाहर से भगवान का प्रेम आने वाला नहीं है अंदर, वो प्रेम अंदर है लेकिन ऊपर से ढका हुआ है, कवर्ड है। तो नित्य सिद्ध कृष्ण प्रेम साध्य कबू नहीं, कोई साध्य नहीं है जिससे वो मिल जाएगा। करना क्या है? यही श्रवण आदि, मतलब भगवान की भक्ति, दासत्व, इसी से धीरे धीरे वो उसका उदय होगा। जैसे सूर्य का उदय होता है, सूर्योदय के कुछ क्षणों पहले पूरा अंधकार है, लेकिन जैसे सूर्योदय हो जाता है पहली किरण से अंधकार समाप्त हो जाता है। ऐसे ही दासत्व का भाव जिस दिन जागृत हो गया, हम जो है वो पूर्ण रूप से दासत्व में स्थित हो जाएंगे। इसीलिए जब हम दीक्षा लेते हैं तो हमें जो भी नाम दिया जाए, हरि गोपीनाथ दास, तो प्रभुपाद कई बार बोलते थे कि इस पूरे नाम में इंपॉर्टेंट क्या है? बोले इस पूरे नाम में हरि भी इंपॉर्टेंट नहीं है, गोपीनाथ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। जो इंपॉर्टेंट वर्ड है बोले वो है दास, कि आप सेवक हो भगवान के, इस बात को समझना बहुत जरूरी है। तो ये परफेक्ट सर्विस भगवान की जिस दिन हम करने लगेंगे और सीखने, सीखते जाएंगे, हम दासत्व के भाव में स्थित होते जाएंगे। तो आज के सत्र में हमने क्या समझा? हमने ये समझा कि एनीवेज हम किसी न किसी के दास बन के घूम ही रहे हैं संसार में, तीन गुणों और इंद्रियों के अधीन होके, तो क्यों ना ये सब मिथ्या अहंकार के कारण उपजे हुए हमारे जो भी कलमश हैं और उसके कारण हमारी जो आइडेंटिटीज हैं, जो उपाधियां हैं, इनको क्यों ना हम त्यागें और इन सारी उपाधियों को त्याग के एक उपाधि धारण करें कि जीवेर स्वरूप है कृष्णेर नित्यदास। तो प्रश्न उठ सकता है कि आपने इतने सारे उदाहरण दिए, आपने शबरी का उदाहरण दिया, आपने हनुमान जी का उदाहरण दिया, आपने दारुक का उदाहरण दिया, बोले ये तो सब शास्त्रों की बात है, बड़ी बड़ी बातें हैं, हम उतने महान थोड़ी हैं, हमको क्या ऐसा दासत्व का भाव कैसे जागृत हो सकता है? या कोई ऐसा उदाहरण है कि इस समय में किसी ने दासत्व का ऐसा भाव दिखाया हो?
तो अगर आप श्रील प्रभुपाद का जीवनी को देखें तो आपको समझ में आएगा कि किस प्रकार से अपने गुरु महाराज से कुछ ही बार मिले, लेकिन जो जो उन्हें निर्देश मिले उनका अक्षरशः उन्होंने पूरे जीवन में पालन करने का प्रयास किया और बड़े बड़े प्रोजेक्ट श्रील गुरु महाराज के लिए करने का प्रयास किया। और क्योंकि गुरु महाराज की उनके ऊपर विशेष कृपा थी, क्योंकि दास का भाव जो है वो इतना प्रबल था उनका कि वो जब अमेरिका जाते हैं तो वो कहते हैं कि मैं तो कठपुतली हूँ, आपको जैसे नचाना है नचाओ। और फिर प्रभुपाद के जो शिष्य हुए उनमें से किसी को उन्होंने बोला जाओ पाकिस्तान में प्रचार करो, किसी को बोला जाओ चाइना में प्रचार करो, जाओ श्रीलंका में प्रचार करो, जाओ अफ्रीका में प्रचार करो, और वो गए और सक्सेसफुल भी हुए। क्यों हुए वो सक्सेसफुल? क्योंकि वो जो भाव था उनका कि गुरु महाराज ने आज्ञा दी है और ये काम दिया है तो इसको बस अच्छे से अब करना है, क्योंकि हम उनके दास हैं, उन्होंने आदेश कर दिया है तो उसका पूर्ण रूप से पालन करना है। और इस प्रकार से दस वर्षों में प्रभुपाद ने इतना मिरेकल कर दिया। कैसे किया? क्योंकि वो स्वयं प्रामाणिक रूप से दास थे अपने गुरु महाराज के और गुरु वर्ग के, और उनके जो शिष्य आए वो भी वैसे ही थे। और उनकी एक शिष्या थी, उनका नाम था आह्लादनी देवी दासी। हम में से शायद ही किसी ने इनका नाम सुना हो। इनका जन्म हुआ था अमेरिका में, और जब वो प्रभुपाद के संपर्क में आई तो प्रभुपाद ने उन्हें दीक्षा का नाम दिया आह्लादनी देवी दासी। और आह्लादनी देवी दासी जो है प्रचार कर रही थी पहले न्यू वृंदावन में अमेरिका में, और फिर उसके बाद वो चली गई अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में। अफ्रीका में प्रचार करने, सोचिए एक स्त्री शरीर में कोई महाराज माता जी हैं और वो सोचती हैं कि वो जहाँ जाके प्रचार करें। सोचिए, हम तो यहाँ अपने घर से बाहर निकल के प्रचार का नहीं सोचते, और वो माता जी अमेरिका और वहाँ की सुख सुविधाएँ छोड़ के अफ्रीका चली गई। और अफ्रीका में प्रचार करते हुए भी उन्होंने मेन जो अपना प्रचार का केंद्र बनाया वो था लाइबेरिया। <clears throat> लाइबेरिया में जब वो प्रचार कर रही थी उसी समय वहाँ पे एक सिविल वॉर आरंभ हो गया, और एक प्रिंस जॉनसन थे जो कि उस समय के वहाँ के राजकुमार राजा टाइप के थे और बहुत बड़े जो है आतताई और आतंकवादी थे। <clears throat> और वो अपने सारे लोगों को हर दिन कई लोगों को मौत के घाट उतार रहे थे। और अमेरिकन एम्बेसी ने एक डायरेक्टिव जारी किया कि जितने अमेरिकन सिटीजन्स हैं वो लाइबेरिया छोड़ के वापस अमेरिका आ जाएं, हम उनके लिए जहाज़ों का इंतजाम कर रहे हैं और इस तारीख पे यहाँ पे जहाज़ मिलेंगे। तो इस प्रकार से सबने, जितने अमेरिकन थे सबने छोड़ दिया, लेकिन आह्लादिनी देवी दासी माता जी ने कहा कि नहीं, यहाँ पे तो बहुत सारी अभी भक्ति के प्रयासों की आवश्यकता है, बहुत सारे लोग भुखमरी के शिकार हैं। और उन्होंने फूड फॉर लाइफ के लिए उन्होंने कहा कि मैं तो अभी यहीं रुक के सेवा का प्रयास करूँगी और सेवा ही मेरा धर्म है। तो वो सेवा करती रही। और फिर ऐसा हुआ कि ये जो प्रिंस जॉनसन थे, ये बड़े अजीब से व्यक्ति थे, तो इन्होंने किसी कारण से भक्तों से इनको द्वेष हो गया और भक्तों से द्वेष हो गया तो एक दिन सुबह सुबह मंदिर के बाहर, इस्कॉन मंदिर के बाहर इनके बहुत सारे मिलिट्री के ट्रक आके खड़े हो गए, चारों तरफ से मंदिर को घेर लिया गया। उस समय वहाँ पे सात भक्त थे, पाँच जो थी वो पुरुष थे और दो महिलाएँ थी। इन्होंने सबको बाहर निकाला और दो भक्त जो है पीछे के गेट से भाग गए थे, तो वो पेड़ के ऊपर चढ़ गए, वहाँ से वो देखते रहे। इन्होंने सातों लोगों को एक लाइन से खड़ा कर दिया और फायरिंग स्क्वाड जो था उनका, उनको उन्होंने आदेश किया कि ये जो पांच पुरुष हैं इनको मार दिया जाए और दो महिलाओं को छोड़ दिया जाए। आह्लादिनी देवी दासी माता जी भी उस पांच सातों की भीड़ में एक साइड में वो भी खड़ी हुई थी। उन्हें पता था, जैसा कि डिक्लेरेशन हुआ था कि फीमेल्स को नहीं मारा जाएगा, लेकिन जैसे ही वो पहली गोली चलाई गई, ये आह्लादिनी देवी दासी माता जी एकदम आगे की तरफ जंप करती हुए आए और बोली कि तुम कैसे कृष्ण के भक्तों के ऊपर गोली चला सकते हो। और दुखद परिणाम ये हुआ कि वो जो गोली उस दूसरे भक्त के लिए चली थी, वो गोली इनके शरीर में प्रवेश कर गई और आह्लादिनी देवी दासी माता जी ने अपना शरीर वहीं पर त्याग दिया। तो आह्लादिनी देवी दासी माता जी चाहती तो पहले ही अमेरिका चली जाती, चाहती तो वो फायरिंग स्क्वाड में जब गोली चलाई जा रही थी तब वो साइड में खड़ी थी और पता था कि महिलाओं को नहीं मारा जाएगा, लेकिन वो सब भूल के उन्होंने सुप्रीम अपना सेक्रीफाइस दे दिया। सुप्रीम सेक्रीफाइस दे दिया आह्लादिनी देवी दासी माता जी ने 1990 में अक्टूबर में। तो ऐसा होता है दासत्व का भाव। दासत्व का भाव ये होता है कि जब भक्तों पे संकट आता है तो दास बोलता है कि दास पहले संकट को लेगा अपने ऊपर, भक्तों के ऊपर कोई संकट नहीं आना चाहिए। और ये अकेली माता जी नहीं है, ऐसे बहुत सारे भक्त हैं विदेशों में। और अभी हमने रिसेंटली बांग्लादेश में देखा किस प्रकार से भक्तों के ऊपर गोली चली और किस प्रकार से भक्तों को आग में जला दिया गया, लेकिन वो भक्त टस से मस नहीं हुए, वो वहीं खड़े रहे भगवान के और विग्रहों की सुरक्षा के लिए। तो ये भक्त का भाव होता है, ये दासत्व का भाव होता है। अभी अगर मैं 2022 और 23 की बात करूं तो यूक्रेन वॉर में अभी तक चार हमारे जो भक्त हैं इस्कॉन के, उनकी जो है वीर गति हो चुकी है, क्योंकि वो वहाँ पे फूड फॉर लाइफ डिस्ट्रीब्यूट कर रहे थे और एक रॉकेट आके गिरा तो दो वहाँ पे मारे गए और दो को उन्होंने दूसरी जो विरोधी पार्टी थी उन्होंने उनको बंदी बना लिया और मौत के घाट उतार दिया। और ये सब लोग दूसरे देशों से सेवा करने वहाँ वॉर जोन्स में आए थे। तो उनको कोई ऐसा नहीं था कि वो वहीं पैदा हुए थे और फंस गए थे लड़ाई के बीच, वो आए थे बाहर से सेवा करने के लिए। तो ये दासत्व का भाव होता है, ये सेवा का भाव होता है, ये सुप्रीम सेक्रीफाइस होता है। हम तो थोड़ा बहुत अपनी नींद भी सेक्रीफाइस नहीं कर पाते, हम तो थोड़ा बहुत अपना धन, अपनी एनर्जी भी सेक्रीफाइस नहीं कर पाते। और ऐसे भक्त हैं इस संसार में जो विदेशों में पैदा हुए हैं और अपना जीवन जो है वो पूरी तरीके से भगवान को समर्पित कर देते हैं। तो ये भाव जिस प्रकार से हनुमान जी भगवान के लिए इतने सारे प्रयोजन करते हैं और इतने सारे संकटों को अपने ऊपर लेते हैं, वो भी कह सकते थे, मान लीजिए कि ये लड़ाई में ऐसा लग रहा है कि रावण की जीत ज़्यादा संभव है, एक काम करते हैं रावण की आर्मी ज्वाइन कर लेते हैं। लेकिन वो क्या ऐसा करते हैं? नहीं। वो क्या करते हैं? बोले नहीं, मैं रामचंद्र जी का भक्त हूँ, मैं रामचंद्र जी का भक्त होके बना हूँ और वैसा ही रहूँगा और हमेशा वही मैं चाहता हूँ। इसीलिए जब रामचंद्र जी कहते हैं कि अब मैं अपनी लीला समाप्त कर रहा हूँ और सारे अपने नित्य परिकरों को अपने साथ ले जा रहा हूँ, हनुमान आप भी चलिए, तो वो क्या कहते हैं? नहीं भगवान, मुझे यहीं पर रहने दीजिए, मैं यहीं पर रहूँगा और आपका जहाँ गुणगान होगा मैं वहाँ उपस्थित होऊंगा। तो आज जब हम हनुमान जी की इतनी सुंदर चर्चा कर रहे थे तो हनुमान जी हमारे समक्ष भी कहीं उपस्थित होंगे और सुन रहे होंगे कि किस प्रकार से जब भी रामायण कहीं कही जाती है तो हनुमान जी रहते हैं। तो ये भाव हमारा भी होना चाहिए। Dasyam बहुत गहरी बात है। Dasyam इतनी गहरी बात है कि जितने भी हमारे रस हैं उन सब रसों में Dasyam होता ही होता है। अर्थात कोई अगर माधुर्य रस में भी भगवान की सेवा करता है तो Dasyam का रस उसमें है। अगर कोई सखा भी है तो भगवान का दास है वो, क्योंकि दास का भाव सखा में भी रहेगा। हमने देखा है पिक्चर की भगवान पेड़ के नीचे लेटे हैं और ग्वाल बाले जो है भगवान के चरण दबा रहे हैं। तो दासत्व का भाव हर रूप में रहेगा और हम सबको भी अंत में दास ही बनना है। एक्चुअली हम पहले दास ही थे, अभी हम उस बात को भूल गए हैं। और ये जो हरे कृष्ण मंत्र कर रहे हैं, इससे क्या करना है? बस उसी को हमको फिर से याद करना है। जिस दिन हम ये रियलाइज कर लेंगे, हमारा हरे कृष्ण मंत्र करना भी सार्थक हो जाएगा, भगवान की सेवा करना भी सार्थक हो जाएगा और हम फिर से अपने दास अभिमान में एस्टेब्लिश हो जाएंगे। तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। और हम सब लोग प्रार्थना करें श्रील प्रभुपाद से, श्रील प्रभुपाद आप ऐसा कुछ करिए कि इसी जीवन में हम भगवान के प्रामाणिक दास बन सकें और ये जीवन इस धरती पर हमारा अंतिम जीवन साबित हो। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर कोई प्रश्न हो, शंका हो, कोई त्रुटि सुधार हो तो उसको ले सकते हैं। Thank you so much. Hare Krishna. जी प्रभु जी, आपका हैंड रेज है, कुछ कुछ कहना चाहते हैं प्रभु?
हरे कृष्णा हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा प्रभु। हरे हरे कृष्णा प्रभु।
ये ये मैं जरा ढंग से सुन नहीं पाया था। जो तटस्थ शक्ति होती है जीव की, तो वो चाहे तो अध्यात्म में चला जाए और चाहे मतलब भौतिक में चला जाए, भौतिकता में।
जी। जी जी। जी जी। जी प्रभु जी।
अच्छा।
जी प्रभु जी। तो तटस्थ शक्ति को ऐसा समझाया गया कि जैसे हम समुद्र के किनारे अगर कभी जाएं तो वहां जो रेत रहती है, जो गीली रेत रहती है, उसको अगर कोई टेक्निकली पूछे कि वो रेत किस जगह का हिस्सा है, क्या वो समुद्र का हिस्सा है, क्या वो जमीन का हिस्सा है, तो जब लहर आती है तो वो समुद्र का हिस्सा है, जब लहर पीछे चली जाती है तो वो जमीन का हिस्सा है।
जी।
ऐसे ही हम भी तटस्थ शक्ति हैं भगवान की, हम भी तट पे स्थित है। हम अगर बहिर्मुख हो जाते हैं तो हम भगवान से बहिर्मुख हो गए तो हम माया के चंगुल में आ गए, और अगर हम भगवान की तरफ मुख कर लेते हैं तो हम भगवान की सेवा में नियुक्त हो गए।
जी।
तो वो वैसे ही हमारे साथ भी होता है। तो जैसे तट टेक्निकली ना समुद्र का हिस्सा है ना जमीन का हिस्सा है, वैसे ही हम भी टेक्निकली ना हायर एनर्जी है ना लोअर एनर्जी, हम मार्जिनल पोटेंसी है भगवान की। हमारे ऊपर फ्रीडम है कि हम कहाँ जाएं। ठीक है प्रभु जी?
जी, धन्यवाद।
जी, thank you, thank you Prabhu ji, thank you. तो हमने आज जो समझा उसको एक ब्रीफ में दो लाइन में समराइज।
इसकी रिकॉर्डिंग जो है ये क्या ग्रुप में आती है क्या प्रभु जी?
जी प्रभु जी।
रिकॉर्डिंग ग्रुप में आती है क्या?
हाँ, रिकॉर्डिंग प्रभु जी आपको यूट्यूब पे मिल जाएगी। अ, हरि गोपीनाथ दास डालिएगा यूट्यूब पर तो आपको रिकॉर्डिंग मिल जाएगी।
अच्छा। जी।
जी जी प्रभु जी, thank you.
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
हरे कृष्णा माता जी, धन्यवाद।
प्रभु जी, वो आलादिनी माता जी का पहले नाम आपने बताया क्या? सुन नहीं पाए।
आलादनी माता जी का कुछ अमेरिकन नेम था अ, माता जी, मुझे भी अभी एग्जैक्टली प्रेजेंटली तो याद नहीं है, बट मैं आपको पता करके बता दूंगा।
जी।
जी जी जी।
जी प्रभु जी, हरे कृष्णा।
तो आज हमने ये समझने का प्रयास किया कि हमारा जो नित्य स्वरूप है वो भगवान का दास बनना है, लेकिन आज हम कंडीशन स्वरूप में डायरेक्टली भगवान की सेवा नहीं कर सकते, इसलिए उस बात को सीखने समझने के लिए और भविष्य के लिए भी हमें गुरु परंपरा के अनुगत्य होके दास बनना पड़ेगा। और उसका तरीका ये है कि हम एक प्रामाणिक गुरु को खोजें और उन प्रामाणिक गुरु के अनुगत्य होके अच्छे से दासत्व के भाव को समझें और उसको धीरे-धीरे अपने अंदर डेवलप करें। और जब वो धीरे-धीरे डेवलप होगा अलग-अलग विधियों के द्वारा, अर्थात हम श्रवण के द्वारा उसको विकसित करेंगे, हम अनुगत्य होके भगवान के भक्तों के उस चीज़ को विकसित करेंगे और हम विग्रह सेवा जो भी हमने अभी इसके पहले नवधा भक्ति के अंग देखे उनसे विकसित करेंगे। तो दासत्व ही हमारा मेन जो आइडेंटिटी है। आज के बाद अगर कभी भी मन में आपके प्रश्न आए या कोई आपसे पूछे कि व्हाट इज योर आइडेंटिटी, तो हमारे अंदर से हृदय से ये उत्तर निकलना चाहिए कि मेरी आइडेंटिटी है कि मैं नित्य रूप से भगवान श्री कृष्ण का दास हूँ और मैंने दासत्व सहर्ष और स्वतंत्रता पूर्वक स्वीकार कर लिया है। तो जिस दिन ये उत्तर सच में निकलने लगेगा उस दिन हमने अपने इस भौतिक जीवन की और इस मानव जीवन की एक्चुअली सार्थकता सिद्ध की। तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
ये प्रभु जी दास और ये दास और गुलाम में अंतर होता है क्या?
हाँ, बिल्कुल अंतर होता है प्रभु जी। अगर भगवान को हमें गुलाम बनाना होता, अगर हम भगवान को हमें बॉन्डेड लेबर बनाना होता तो वो हमें तटस्थ शक्ति नहीं बनाते, वो हमारी स्वतंत्रता छीन लेते।
मतलब दास को तो कहना ही नहीं। हाँ।
गुलाम को कभी कोई स्वतंत्रता नहीं होती। भगवान चाहते हैं कि हम अपनी स्वतंत्रता का उपयोग करते हुए उनकी सेवा में आए, तो ये बहुत आवश्यक है।
जी। हम्म।
तो ये इम्पोर्टेंट है कि गुलाम जो है उसकी अपनी कोई स्वाधीनता नहीं होती, लेकिन जो दास है उसके पास एक ऑप्शन रहता है और वो ऑप्शन टेक्निकली अगर हम देखें तो वो हमेशा हमारे पास रहेगा।
हम्म,
और अगर वैसे समझे तो उस ऑप्शन को ही एक्चुअली हमें एंड करना है, लेकिन भगवान उसके लिए कोई डिफ़ॉल्ट स्विच नहीं दिए है कि ये बटन दबा दो और आपका स्वतंत्रता समाप्त हो जाएगी।
बिल्कुल।
उस पे भी जीव गोस्वामी विवेचना करते हैं कि ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों नहीं कर दिया। कई बार हमारे भी मन में जब हम भक्ति करते हैं और इतने सारे संकट परेशानियां आती है तो मन में आता है कि अरे भगवान ने फ्री विल बनाई काहे के लिए, फ्री विल नहीं बनाते, हम सब लोग भगवान की सेवा में नियुक्त रहते हैं। लेकिन भगवान की सोच क्या है, जीव गोस्वामी बताते हैं।
हम्म,
जीव गोस्वामी कहते हैं कि भगवान को रेसिप्रोकेट करने वाले व्यक्ति चाहिए, भगवान को पत्थर से प्रेम नहीं करना है।
हम्म,
अगर हमारा फ्रीडम वो जीरो कर देंगे बाय डिफॉल्ट तो हम सब में और एक पत्थर में कोई अंतर नहीं रह जाएगा, क्योंकि हमारी भी कोई इच्छा नहीं रहेगी स्वतंत्र और पत्थर की भी नहीं होती।
हम्म, हम्म,
तो भगवान को ऐसा व्यक्ति नहीं चाहिए, ऐसा जीव नहीं चाहिए। भगवान को कैसा जीव चाहिए? जो स्वतंत्रता के साथ निर्णय ले कि हाँ मैं आपकी सेवा करना चाहता हूँ। तो इसीलिए गुलाम और दास में बहुत बड़ा अंतर है कि एक के पास स्वतंत्रता है और एक के पास नहीं है।
हम्म,
अब आपने गुलाम का नाम लिया तो मुझे एक और गुलाम याद आ गया, गुलाम अली। गुलाम अली गुलाम अली कैसे बने? वो भी दासत्व का एग्जाम्पल है, क्योंकि उनके जो बड़े गुलाम अली साहब थे उनकी वो बहुत जो है सेवा करते थे और रोज रात को उनके पैर दबाते थे।
अच्छा।
और मोस्टली ये होता था कि आधे घंटे में पैर दबाते थे, फिर बड़े गुलाम अली साहब बोल देते थे जाओ सो जाओ। एक बार ऐसा हुआ कि वो सो गए तो उनको ध्यान ही नहीं रहा और ये पैर दबाते रहे। चार साढ़े चार बजे सुबह उनकी नींद खुली तो देखा कि ये ऊँघ रहा है लेकिन पैर दबा रहा है। तो बोले कि ये क्या तुम सोने नहीं गए? बोले आप सो गए थे और आपने बोला ही नहीं कि मैं जाऊँ सोने, इसलिए मैं गया नहीं सोने। तो उन्होंने बोला कि अच्छा इतना तुम्हारा भाव है, अब मैं तुम्हें ऐसी ऐसी राग सिखाऊँगा जो मैंने आज तक किसी को नहीं सिखाई। और इस तरह गुलाम अली गुलाम बन गए। ये तो ऐसी साइड नोट है बेसिकली, बट पॉइंट इज कि हाउ इम्पोर्टेंट इज दासत्व, how important is to understand कि भौतिक जगत में भी अगर आप किसी को बहुत अच्छे से सेवा करते हो तो वो आपसे बहुत अच्छे से रेसिप्रोकेट करता है।
जी।
तो इसीलिए भगवान भी वैसा ही करते हैं। ठीक है प्रभु जी,
जी प्रभु जी।
तो हम आज के सत्र को यहीं विराम देते हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। Thank you so much. जय श्रील प्रभुपाद।